कृषक बंधुओं, सोयाबीन भारतवर्ष की एक महत्वपूर्ण तिलहनी नगद फसल के रूप में स्थापित हो गई है। लगभग 40 प्रतिशत प्रोटीन, 20 प्रतिशत तेल और औषधीय गुणों वाली सोयाबीन एक लाभदायक फसल के रूप में जानी जाती है। पिछले दो दशकों में भारतवर्ष में सोयाबीन के क्षेत्र में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है, लेकिन सोयाबीन की उत्पादकता काफी लंबे समय से 10 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के आसपास स्थिर है, जबकि किसानों के खेतों पर कई वर्षों तक किए गए प्रदर्शनों में औसतन 18 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर और अधिकतम 35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक की उत्पादकता में वृद्धि की असीम संभावनाएँ हैं। सोयाबीन के उत्पादन में कमी के बहुत से कारणों में से एक प्रमुख कारण विभिन्न कीटों व रोगों द्वारा हानि होना है। परिस्थिति और वातावरणीय संतुलन की दृष्टि से कुछ कीटों व रोगों का फसल पर होना आवश्यक भी है। इससे परजीवी एवं परभक्षी जैसे मित्र कीटों की प्राकृतिक संख्या में वृद्धि होती है। समन्वित कीट व रोग प्रबंधन में इस तथ्य को यथार्थ रूप दिया जा सकता है। तो आइए जानते हैं सोयाबीन की फसल में होने वाले प्रमुख रोग कौन-कौन से हैं और उनका उपचार कैसे किया जा सकता है। सबसे पहले बात करते हैं पर्णदाग रोग की। पत्तियों पर माइरोथोक्सियम रोराइडम, सेप्टोरिया ग्लाइसिनेस आदि फफूंद से विभिन्न प्रकार के हल्के से गहरे भूरे, गोल या अनियमित धब्बे बनते हैं, जिससे पत्तियाँ सूखकर नष्ट हो जाती हैं। यह रोग दिखते ही कार्बनडाइजिम 50 डब्ल्यूपी या थायोफेनेट मिथाइल 70 डब्ल्यूपी का दशमलव पाँच ग्राम प्रति लीटर की दर से घोल बनाकर छिड़काव करें और 15 दिनों बाद दूसरा छिड़काव करें। घोल से सारी पत्तियाँ भली भांति भीग जानी चाहिए। लगभग 40-50 दिनों की फसल पर अल्टरनेरिया अल्टरनाटा फफूंद के आक्रमण से गहरे भूरे से काले रंग के 6 से 25 मिलीमीटर व्यास के धब्बे बनते हैं, जिन पर कई संकेंद्रीय चक्र बन जाते हैं। बाद में ये आपस में मिलकर पत्तियों को झुलसा देते हैं। कभी-कभी पत्तियाँ किनारों से भूरी होकर झुलसने लगती हैं। रोग के प्रारंभिक लक्षण दिखते ही मेनकोजेब 75 डब्ल्यूपी का 2.5 ग्राम प्रति लीटर या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50 डब्ल्यूपी का 2 ग्राम प्रति लीटर की दर से घोल बनाकर छिड़काव करें और 15 दिनों बाद दोबारा छिड़काव करें।
एक अन्य रोग है एरियल ब्लाइट। नम तथा गर्म वातावरण में राइजोक्टोनिया सोलेनाई कवक पत्तियों पर आक्रमण कर अनियमित आकार के लालिमा युक्त मटमेले हल्के भूरे धब्बे बनाता है, जो बढ़कर पत्तियों को सुखा देते हैं और पूरी फसल झुलसी हुई दिखती है। रोग दिखते ही दशमलव पाँच ग्राम प्रति लीटर की दर से कार्बनडाजिम 50 डब्ल्यूपी या थायोफिनेट मिथाइल 70
जो है किसान भाई आजकल उपयोग कर रहे हैं, ये ले सकते हैं, या एसिटामिप्रिड नाम की जो दवाई है वो भी किसान भाई इसका भी उपयोग कर सकते हैं।
जी जी।
एकीकृत कीट नियंत्रण की व्यवस्था जो आजकल ज़्यादा हम लोग सुझाव देते हैं किसानों को कि इसे अपनाएं, जिससे कि प्रकृति का नुकसान ना हो, जो रसायनों के अधिक उपयोग से दुष्परिणाम सामने आ रहे थे, तो उसको संरक्षण के दृष्टिकोण से हम कहते हैं कि जैविक नियंत्रण की ओर भी ध्यान दें।
जी जी जी। जी जी। जी बिल्कुल।
सबसे ज़्यादा मित्र कीट जो हैं प्रकृति ने इन रस चूषक कीटों के साथ ही दे रखे हैं। किसान भाइयों को चुनरी भृंग या लेडी बर्ड बीटल नाम का कीड़ा दे रखा है मित्र कीट के रूप में, जो इन रस चूसने वाले कीड़े जो हैं उन पर अपना पोषण प्राप्त करता है।
जी जी। जी।
या क्राइसोपा या लेसविंग जिसको कहते हैं, ये कीड़ा दे रखा है। विभिन्न प्रकार की मकड़ियाँ जो हैं वो दे रखी हैं जो इन पर।
डब्ल्यूपी का घोल बनाकर छिड़काव करें। गेरुआ फेकोप्सोरा पेकोराइजी फफूंद से होने वाला गेरुआ रोग कुछ क्षेत्रों में भयंकर हानि करता है। पत्तियों की निचली सतह पर छोटे-छोटे कोणीय हल्के भूरे धब्बे बनते हैं, जिन पर फफोले जैसे भूरे रंग के उभार बन जाते हैं। वह पत्तियाँ सूख कर गिर जाती हैं। रोग प्रारंभ होते ही हेक्साकोनाजोल 5 ईसी या प्रीपिकोनाजोल 25 ईसी का एक मिलीलीटर या एक ग्राम प्रति लीटर की दर से घोल बनाकर छिड़काव करें और 15 दिनों के अंतराल पर इसे दोहराएँ। फसल पकते समय वर्षा होने की स्थिति में प्रायः कई प्रकार के फफूंदों के आक्रमण से फलियों पर भूरे, लाल, स्लेटी, काले रंग के विभिन्न आकारों के धब्बे बनते हैं और फलियाँ बिना दानों के पोची रह जाती हैं। इसके लिए कार्बनडाजिम 50 डब्ल्यूपी या थायोफेनेट मिथाइल 70 डब्ल्यूपी का दशमलव पाँच ग्राम प्रति लीटर की दर से घोल बनाकर छिड़काव कर देने से लाभ होता है। अब बात करते हैं विषाणु रोग की। सोयाबीन पर विगत वर्षों में विषाणुओं से होने वाले पीला मोजेक, सामान्य मोजेक व कलिका झुलसन रोगों का आक्रमण बढ़ रहा है। इसमें नई पत्तियों पर पीले चितकबरे धब्बे दिखते हैं, पौधे बोने रह जाते हैं और उनमें फलियाँ व दाने कम बनते हैं। रोग दिखते ही रोगी पौधे उखाड़ कर नष्ट कर दें व रोग को फैलाने वाले रस चूसक कीट, सफेद मक्खी, माहू, थ्रिप्स के नियंत्रण हेतु मिथाइल डिमेटॉन 25 ईसी का दशमलव सात पाँच प्रति लीटर की दर से छिड़काव करें और 10 से 15 दिनों के अंतराल पर इसे दोहराएँ। किसान भाइयों, ये तो थी जानकारी SOYABEEN की फसलों में होने वाले रोगों और उनके निदान की। आइए अब आपको SOYABEEN की फसल में किए जाने वाले कीट प्रबंधन के बारे में बताते हैं। SOYABEEN की फसल में लगने वाले कुछ प्रमुख कीट इस प्रकार हैं। बीज एवं बीज पत्र के कीट। अंकुरण के तुरंत बाद नवोदित बीजांकुरों पर नीला भृंग कीट आक्रमण कर बीज पत्र व अग्रस्थ कलिका को खाकर नष्ट कर देता है और कभी-कभी बीजांकुर मरकर नष्ट हो जाते हैं। इसके नियंत्रण हेतु क्विनालफास एक दशमलव पाँच प्रतिशत या मिथाइल पैराथियान दो प्रतिशत चूर्ण का 25 किलो प्रति हेक्टेयर की दर से भुरकाव करें। तना छेदक कीटों में मुख्य रूप से तने की मक्खी एवं चक्रभृंग कीट काफी हानि करते हैं। तना मक्खी 40 से 50 प्रतिशत और चक्रभृंग 20 से 60 प्रतिशत तक पौधों को ग्रसित करते हैं। तने की मक्खी से उपज में 13 से 20 प्रतिशत तक की कमी आती है। चक्रभृंग कीट की मादा तने, शाखाओं व पर्णवृंत पर दो चक्र बनाकर उनके बीच में अंडा अंदर डालती है, जिससे चक्र के ऊपर का भाग सूख कर नष्ट हो जाता है। इन कीटों के प्रबंधन हेतु क्लोरपायरीफास 20 ईसी का 1.5 लीटर या ट्राइजोफास 40 ईसी का 1 लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से 250 से 300 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें। SOYABEEN पर कई प्रकार की इल्लियाँ भी आक्रमण करती हैं। इनमें से भूरी अर्धकुंडलक इल्ली, हरी अर्धकुंडलक इल्ली, पत्ती सुरंगक इल्ली, तंबाकू की इल्ली, अलसी की इल्ली, लाल कंबल कीट एवं बिहार कंबल कीट प्रमुख हैं। ये सभी पत्ती खाकर बहुत हानि पहुंचाते हैं। इन कीटों के नियंत्रण के लिए क्विनाल्फास 25 ईसी या इथियान 50 ईसी का 1.5 लीटर प्रति हेक्टेयर के दर से 500 से 600 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करें। छिड़काव यंत्र उपलब्ध न होने पर 25 किलो प्रति हेक्टेयर के दर से क्विनाल्फास 1.5 प्रतिशत चूर्ण या मिथाइल पैराथियान 2 प्रतिशत चूर्ण का भुरकाव भी कर सकते हैं। रसचूसक कीटों में सफेद मक्खी, माहो, तेला या थ्रिप्स तथा हरा मत्कुण प्रमुख हैं। सफेद मक्खी रस चूसकर हानि करने के साथ साथ पीला मोजेक विषाणु रोग फैलाकर अधिक हानि करती है। माहो पानी की कमी की स्थिति में अधिक उग्र होकर पौधों को सुखा देते हैं। इन कीटों के नियंत्रण के लिए इथोफेनप्रॉक्स 10 ईसी का एक लीटर या ऑक्सीमिथाइल डिमेटॉन 25 ईसी का दशमलव सात पाँच लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए।
सोयाबीन में फलियाँ न लगना एवं पुष्प कलिकाओं के गुच्छे बनना भी एक कीट है। सोयाबीन में कई स्थानों पर प्रायः फलियाँ नहीं बनती। इसका प्रमुख कारण एक प्रकार की हरी अर्ध कुंडल इल्ली है, जिसका मुँह की ओर का हिस्सा पतला व पिछला हिस्सा मोटा होता है। यह इल्ली प्रायः फूल आते समय आक्रमण कर सभी फूलों, कलियों एवं नई फलियों को खाकर नष्ट कर देती है, जिससे पौधे बांझ दिखते हैं। परंतु उस समय तक पानी की कमी के कारण इन कलियों से पुष्प व फलियाँ बहुत कम बनती हैं। ऐसी फ़सल में सिंचाई करने के 25 से 30 दिनों में दोबारा फलियाँ लग जाती हैं और संतोषजनक उपज मिल जाती है। सोयाबीन में फूल आते समय इल्लियों के नियंत्रण हेतु क्विनाल्फास 25 ईसी 1.5 लीटर या क्लोरपायरीफास 20 ईसी या इथियान 50 ईसी या मिथोमिल 40 एसपी 1.5 लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव किया जा सकता है। तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि हमारे द्वारा बताई गई विधि अनुसार आप अपनी सोयाबीन की फ़सल को होने वाली क्षति से बचाकर अधिक उत्पादन प्राप्त कर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।